Hey guys, welcome back to another video, it's me Ramdeet तो guys, आज हम लोग इस वीडियो में दो फून के बारे बात करने वाले हैं जिसमें से फॉर्स फून जो आपको मिलेगा, वो मिलेगा Samsung Galaxy M11 और जो दूसरा फून देखने को मिलेगा, वो आपको मिलेगा Samsung Galaxy A31 तो आज मैं इस दोनों फून का कमपयर करने वाला हूँ, इस दोनों फून में सो कौनसर फून आपके लिए बहतर है, वो मैं आपको बाताऊंगा और इस वीडियो मैं आपको इस फून के पूरे डेटेइल, स्पेसिफिकेशन और फीचर्स बताऊंगा कि इस फून में क्या क्या फीचर्स हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफी हिल्फुल होने वाली है तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं So first of all हम स्टार्ट करते हैं guys Samsung Galaxy M11 के साथ तो guys यह जो डिलीज हुआ तो हाली में रिलीज हुआ है 30 मर्च के आसपास यह रिलीज हुआ है 2020 नहीं और इसका जो वीट आपको देखने को मिल जाएगा वो मिलेगा 197 गराम का यह फून आपको देखने को मिल जाएगा स्क्रीन जो है आपको 6.4 इंचिस की स्क्रीन देखने को मिल जाएगी साथ ही में रिजलेशन आपको देखने को मिल जाएगा 720 x 1560 पिक्सल यानी 720 x 1560 पिक्सल के साथ आपको देखने को मिल जाएगा बैटरी के बात केंदें, इहाँ पे बैटरी क्वालिट्टी काफी बेटर है, पाच हेंदार आइम एच साथ आपको Centers की बात कर लेता है, कि Samsung में expandable memory रहता यानि आप external parts लगा सकते हैं तो आप यहां पे expandable memory लगा सकते हैं अप्टू 500 2LGB तक तो गाइस तो हम बढ़ते हैं हमारे camera के तरफ तो camera quality यहां पर काफी बेहतरी है यहां पर triple camera आपको देखने को मिल जागा यहां पर इसमें से first camera आपको देखने को मिलेगा वह 13MP f1.8 aperture प्लस आपको यहां पर मिलेगा 5MP f2.2 aperture के साथ प्लस तू में a pixel का यह और camera देखने को मिलेगा वह मिलेगा वह अपको देखने को मिल जाएगा और इसमें और कुछ बात कर लेते हैं तो यह पे आपको मिलेगा हीटफुन जैक 3.5 mm का जैक मिल जाएगा आपको देखने को डूल 4G है यहाँ पे फिंगर्पिर्ट सेंसर भी आपको देखने को मिल जाएगा और कलर भी यहाँ पे आपको दो-तीन कलर ही और जिसमें से ब्लैक है ब्लू है और वाइलेट है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा तो यह था गाइस Samsung Galaxy M11 के बारे बारे हमारे next phone के तरफ जो आपको देखने को मिलेगा Samsung Galaxy A31 तो इसके रिलीज डेट के बारे में बात करने तो यह भी March 2020 में ही रिलीज हुआ है और यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा तो आपको 185 ग्राम का फून पूरा फून देखने को मिल जाएगा इस्क्रीन की बात कर लेते हैं यहां पर दोनों स्क्रीन सेमी है 6.4 इंचिस का यहां पर आपको डिस्पली देखने को मिल जाएगा रिजूलेशन M11 से काफी बहतर है यहां पर 1080 x 2400 पिक्सल के साथ आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा और यहां पर अगर बैटरी क्वालिटी के बात करें तो बैटरी भी यह यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा रहा है और एक्सपैंडीबल जैसा की साथे सैमसंग में होता है तो यहां पर पास हो 12Gb के साथ आपको मिल जाएगा उपको तो हमने बढ़ते हैं हमारे कैमरा के तरफ तो सैमसंग गलाक्सी A31 को जो कैमरा क्वालिटी है वो काफी बहतर है यहां पर आपको छार कैमरा देखने को मिल जागा जो फॉस्ट कैमरा आपको देखने को मिल जागा जो फॉस्ट कैमरा देखने को मिल जागा जो आपको फॉर्ट कैमरा देखने को मिल जागा जो आपको फॉर्ट कैमरा देखने को मिल जागा वापको फॉर्ट कैमरा चैक काम रहा है च्बाइजके और है और व का कर्या है एक दो चैनल कर दो'M, अर्या इच्ट टीन आपग और यहांiorsंगा तो है कि आपको साउ घिन री δामें प्लस आप तो कि अदी सैंसर मिले यहां पर के इसल और में है और यह पर गाया इंञेकТ है और यहां पर प्रिज्म वाइट भी देखने को मिल जाएगा तो यह था Samsung Galaxy A31 के बारे में पुरा डीटेल अब हम लोग इस दोनों का प्राइस कंपरेशन करेंगे तो सबसे पहले फस्ट पाल बात कर लेते हैं Samsung Galaxy M11 के बारे में सीधा डबल आपको प्राइस में आपको आपको देखने को Samsung Galaxy A31 का प्राइस देखने को मिल जाएगा तो गाइस यह तो होगया प्राइस की बात तो अब हम लोग बात करते हैं कि इसमें से कौन सा फून के लिए जादे बेतर ही है मेरे अपनी राय है तो मैं आपको बता रहा लेकिन आप अगर 12,000 के अप्रोक्सिमेटली में अगर दूसरे कंपनी के फून लेने के लिए चाह रहे हैं जैसे रियल में अगरा हो गया तो आपको Samsung से जादा फीचरस आपको देखने को मिल जाएंगे लेकिन अगर आप 10 11 के अंदर आसपास आपको खोज रहा है तो आप कर देना कमेंट करके जरूर बताना को वीडियो कैसा लगा और नियू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई पीस आउट